दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, scholarship के संदर्भ में एक और बहुत बड़ी अपडेट आपके सामने निकल कर आ रही है, जैसा कि थंबनेल पर आप देख पा रहे हैं। लिखा गया है, छात्र सभी छात्र छात्राओं के लिए डीडब्ल्यूओ से बड़ी राहत। बिल्कुल अगर देखा जाए, scholarship एक बहुत विकट समस्या बनी हुई है, ठीक है। scholarship पाना हमारा एक अधिकार होता है। जब कोई भी बच्चा पढ़ाई करता है, अगर वह आर्थिक रूप से कमज़ोर है और उसकी scholarship जब आ जाती है तो कहीं ना कहीं उसको इस चीज़ का जो है आसार हो जाता है कि हमारी जो आगे की पढ़ाई है अब सुचारू रूप से चलने लगेगी, ठीक है। लेकिन इस वर्ष क्या हुआ है, बजट को लेकर बहुत असमंजस की स्थिति बनी हुई है। scholarship किसी की आई है, किसी की नहीं आई है। जिनकी आई है उनके लिए तो बेहतर है, लेकिन उस दिल से पूछिए, उस इंसान से पूछिए जिसकी scholarship अभी एक भी पैसा नहीं आया है, ठीक है। तो उसके संदर्भ में आज की यह अपडेट्स है। नीचे आप देख पा रहे हैं लिखा गया है छात्र छात्राओं के लिए डीडब्ल्यूओ से बड़ी राहत, और इसके नीचे आप देख पा रहे हैं scholarship के लिए सरकार ने पास किया बजट। हमने अभी आपको बताया कि scholarship की समस्या जो आपकी है वह बजट को लेकर है। सरकार के पास बजट नहीं है। जब आप अपना स्टेटस चेक किए हैं तो उस स्टेटस में किसी का ब्लॉक बताया जा रहा है, किसी के स्टेटस में फंड की कमी बताई जा रही है, और किसी का स्टेटस तो एकदम से ख़त्म ही कर दिया गया है, ठीक है। यानी कहने का मतलब यह है, अधिकतर छात्र ऐसे हैं जो scholarship से 100% वंचित की राह देख रहे हैं, ठीक है। नीचे आप देख पा रहे हैं लिखा गया है, देखिए एक चीज़ हमने लिखा है नीचे, छात्रवृत्ति नहीं मिली तो होगा आंदोलन। दोस्त एक चीज़ जानिएगा, हम एक ही बात को जानते हैं कि अगर कोई चीज़ सीधी उंगली से नहीं निकलती है, ठीक है, अगर घी होती है जब सीधी उंगली से नहीं निकलती है तो जाहिर सी बात है कि उंगली को थोड़ा सा टेढ़ कर लें तो घी निकल जाती है। वही चीज़ आज यहाँ है, अगर सरकार scholarship नहीं देती है तो हमें और आपको एक आंदोलन करना पड़ेगा। उसके बाद ही आंदोलन का मतलब ऐसा नहीं कि हमें तोड़फोड़ करना, नहीं, ठीक है, सुचारू रूप से जैसा भी हो सके हमें scholarship चाहिए, हमें भैया आंदोलन की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आप नहीं देंगे तो जाहिर सी बात है कि समस्या थोड़ी सी खड़ी होगी। नीचे आप देख पा रहे हैं लिखा गया है scholarship से वंचित विद्यार्थियों के लिए रामबाण वीडियो। बिल्कुल मैं आपसे कहना चाहूँगा, आप एक बार फिर से अपना स्टेटस चेक कीजिएगा। आप कहेंगे कि आप बार बार कहते हैं स्टेटस चेक करने के लिए। दोस्त एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि एक एक दिन किसी किसी के स्टेटस में परिवर्तन हो रहा है, ठीक है। इसलिए मैं कहता हूं कि आप लगातार अपने स्टेटस को चेक करते रहें। एक अपडेट्स निकल कर आई है, इधर से आप अपडेट को देख सकते हैं, ठीक है। इधर लिखा जा रहा है, यहाँ ऊपर सबसे देखिएगा, सेवा में कुलाधिपति महोदय लखनऊ उत्तर प्रदेश द्वारा जिलाधिकारी महोदय लखनऊ। इसके तहत कहा जा रहा है कि लखनऊ विद्यार्थियों की छात्रवृत्ति व अनुमोदित होने के संबंध में कहा जा रहा है कि सादर अवगत कराना चाहते हैं कि शैक्षिक वर्ष 2021 के 22 के अंतर्गत आर्थिक रूप से कमजोर छात्र छात्राओं के प्रदेश सरकार द्वारा प्रदान की जाने वाली छात्रवृत्ति योजना के तहत आने वाले लाखों छात्र छात्राओं की छात्रवृत्ति अभी तक अनुमोदित नहीं की गई है, जिसका मुख्य कारण है सरकार द्वारा प्रस्तावित बजट खत्म होना बताया जा रहा है।
जिस जिससे उनका शैक्षिक भविष्य खतरे में आ गया। ऐसे हजारों विद्यार्थी होंगे जिन जिन उसकी वजह से अपना शिक्षार्थी जीवन छोड़ने को विवश हो जाएंगे। अतः आपसे अनुरोध करते हैं कि गंभीरता अनुरोध है कि विषय को गंभीरता को व प्रदेश के शैक्षिक भविष्य को ध्यान में रखते हुए शासन को प्रदेश भर के छात्र छात्राओं की समस्या से अवगत कराने का कष्ट करें ताकि प्रदेश के युवाओं का भविष्य संकट में ना आए। निवेदक आप देख पा रहे हैं हमारी सदैव आप, हम सदैव आपके आभारी रहेंगे। निवेदक भारतीय राष्ट्रीय छात्र संघ यूपी मध्य जोन। ठीक है, आपने इस अपडेट को देखा, यानी कहने का मतलब यह है अब लोग धीरे धीरे करके आगे आ रहे हैं इस scholarship की समस्या को लेकर। मैं आपसे कहना चाहूँगा आप जो है थोड़ा सा एक बार फिर से आप अपना स्टेटस चेक कीजिएगा, उसके बाद आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमने आपसे कहा है कि अगर भैया जो है अगर scholarship नहीं मिलता है तो थोड़ा सा आपको जागृत होना पड़ेगा, आपको निकलना पड़ेगा। अब कैसे क्या करना है आगे की रणनीति आज के बाद आपको बताई जाएगी। आप थोड़ा सा एक हफ्ते का और वेट कर लीजिए, क्योंकि यहाँ लिखा गया है डीडब्ल्यूओ से बड़ी राहत। जब वहाँ से जाकर कुछ पता किया जाता है तो उनके द्वारा यही बताया जाता है कि आपके, आप लोगों के लिए जो है बजट बहुत जल्द से जल्द पास होने वाला है, उसके बाद आपकी scholarship आपके खाते में भेजी जाएगी। ठीक है, फिलहाल के लिए एक हफ्ते दस दिन का और वेट कीजिए, उसके बाद पूरी रणनीति के साथ आगे की तरफ हम लोग प्रस्थान करेंगे। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फीडबैक आप अवश्य दीजिएगा। वीडियो समाप्त करते हैं। थैंक्स, धन्यवाद।